मैं हूँ किशोर अजवानी आज की ताजा ख़बर जारी है से पहले स्कूल में चल रहे एडवेंचर स्पोर्ट्स की समय बज्चों को ट्रेनिंग दी जा रही थी खायल चात्रा को भी कुछ लोग सेफटी बेल्ट बानते हुए समझा रहे थी नीचे उसकी मा भी खड़ी थी और उसका होसला बढ़ा रही थी सुरक्षा इंतिजाम करने के बाद लड़की को रसी से लटकाया गया अभी उसने दोनों हातों से रसी को पकड़ा था लेकिन जैसे ही उसने रसी से हाथ छोड़े सेफटी बेल्ट तूट गई वो नीचे गिर पड़ी लड़की को तुरन खायल हालत में अस्पताल में भर्ती करवा गया जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है पुलिस ने इस मामले में स्कूल प्रबंदन और ट्रेनिंग देने वाली कंपनी के खिलाफ केस दर्च कर लिया प्रदूशन से दिल्ली का दम घुटने के बाद अब लोगों को साफ हवा में सांस लेने के लिए भी पैसे खर्चने कर पड़ रहे हैं दिल्ली के एक शॉपिंग मौल में एक ऐसा पारलर खोला गया है जहां लोगों को सांस लेने के लिए शुद्ध ऑक्सिजन उपलब्द कराई जा रहे हैं जिसका नाम है ऑक्सिजन बार रखा गया है दुनिया के कई मुलकों में इस तरह के बार पहले से चल रहे हैं लेकिन भारत में लोगों से पैसे लेकर उन्हें सांस लेने के लिए साफ अवा देने का तज़रूबा नया है बार में कांच की बोतलों में पानी भर कर रखा जाता है जिन में अलग-अलग तरह के फ्लेवर भी डाल दिये जाते हैं फिर कुछ फिल्टर की मदद से इससे ऑक्सिजन को अलग किया जाता है यही ऑक्सिजन ट्यूब के जरीए सीधा नाथ तक पहुचाए जाती है दावा यह किया जाता है कि महस 15 मिनट तक साफ ऑक्सिजन में सांस लेने से चरीर को कई फाइदे होते हैं ऑक्सिजन बार में पहुचने वाले लोगों की गिनिती भी तेजी से बढ़ रही है साफ हवा में सांस लेने का फर्क भी लोग मैसूस करते हैं 15 मिनट साफ ऑक्सिजन में सांस लेनी की खीमत 300 रुपए से शुरू होती प्रदूशन का असर लोगों के दिमाग पर इसकदर हावी हुआ है कि लोग ऑक्सिजन के छोटे छोटे कैन भी खरीद रहे हैं ऑक्सिजन के साथ साथ कुछ ऐसी भी चीज़े इनों रखी हुई है जो की बहुत ज़ादा इस वक्त बिक्री हो रही है पिछले कुछ समय से काफी ज़्यादा बढ़ गई है मुबई के पास थाड़े में नासिक हाईवे पर एक तेज रफतार मिनी ट्रक एक पेर से टकराकर पलट गया जिसकी बजह से उसका ड्राइवर और क्लीनर दोनों फस गए जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलस की टीम ने दमकल कर्मियों की मदद से दोनों को निकालने के लिए रिस्क्यू ओपरेशन चलाया और कई घंटों की मेहनत के बाद दोनों को बाहर निकाल लिया गया इस खटना में ड्राइवर और क्लीनर दोनों को कई चोटे आई जम्मू कश्मीर के गांदरबल में हुई मुटभेड के साथ ही सुरक्षाबल ने पिछले 24 घंटों में चार आतंकियों को धेर कर दिये सुरक्षा बल को गांदर बल के जंगलों में आतंकियों के छिपे होने की पुखता जानकारी मिली जिसके बाद बड़ी तादाद में जवान बखतर बंद गाड़ियों में वहां पहुँचे मद्रदेश की दमों में एक लड़का शराब के नशे में रेलवे ट्राक पर गिर गया मद्रप्रदेश की दमों में शादाप की नश्री में रेलवे ट्राक पर गिरेक लड़के की उपर से पूरी ट्रेन गुजर गई रहत की बात ये रही की लड़के को किसी तलह की चोट नहीं आई अयोध्या केस में सुप्रीम कोड की फैस्दे पर एकराज उटाने बाले एआई माईम अध्यक्ष असदुदीन ओवैसी के बयान पर बरेली की उलिमाओं ने पलटवार किया और मामले पर राजनीती ना करने की सलहा दी असर्दुदीन ओएसी साहब हैधराबाद की सियासत करते हैं वो हैधराबाद की सियासत करें उताफ पर देश के मुसल्मानों को कुछ समझाने की कोशिच ना करें प्रयाकराज में जिप्पी सियम केशव प्रसाद मौरे ने बताया कि आयोध्या में राम मंदिर बनाने की प्रक्रिया तेजी से आगे बढ़ रही है साथी उन्होंने साम्प्रदाइक सोहर्द बनाय रखने के लिए सभी की तारीफ की पूरे देश ने एक जुटता के साथ उस फैसले का स्वागत किया अब सिधाम जर्मों भूमी पर बब्बे मंदिर निर्मार की प्रक्रिया आगे बढ़ रही है प्राजिस्थान के बिकानेर में सिख रेजिमेंट के जवानों ने धुमधाम से गुलु नानक जहनती में आई इस बीच महां कई कारिक्रम भी होए यूपी के मेरट में बदमाश्चों ने लूट की रादे से बाइक पर अपने बेचे के साथ जा रही एक महिला को गोली मार दी जुसे गंभीर हालत में अस्पताल में भरती करवा गया मद्रप्रदेश के सिहोर में महिलाओं ने 18 मिनुट में 108 बार सूरी नमस्कार करके एक नया रिकॉर्ड बनाया और स्वास्त के प्रती लोगों को जागरुक होने का संदेश दिया